नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी खबरें होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थी जीवन के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं, देखते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी खबरें हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की परीक्षा की, जिसके बारे में कल कोर्ट केस थी। कल एक मैंने वीडियो बनाया था और आप लोगों को तत्काल बताया भी था कि इस परीक्षा के परिणाम पर स्टे लगा दिया गया है, अभी तक परिणाम नहीं आएगा और इसकी अगली तारीखें भी दे दी गई हैं। तो उसी के बारे में ये सूचना है। इसमें लिखा हुआ है कि भर्ती में इलाहाबाद हाईकोर्ट का निर्देश, लखनऊ खंडपीठ ने भी 29 तक लगाई रोक। यहाँ पर लिखा हुआ है कि परिषदीय स्कूलों की उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया में कट ऑफ अंक के खिलाफ या दाखिल याचिकाओं पर सोमवार को इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 31 तक स्थगनादेश जारी किया है। और सोमवार को ही इस मामले में लखनऊ खंडपीठ में भी सुनवाई हुई, जिसमें 29 तक यथास्थिति रखने के आदेश हुए। हाईकोर्ट के इन आदेशों के चलते शिक्षक भर्ती का परिणाम अब मंगलवार को जारी नहीं हो सकेगा। और मैंने बता ही दिया था आप लोगों को कि फिलहाल ये रिजल्ट तब तक नहीं आएगा जब तक इसमें कोई फाइनल डिसीजन नहीं आ जाता है। इलाहाबाद हाईकोर्ट और लखनऊ बेंच दोनों जगह जो याचिकाएं थीं, दोनों पर एक ही प्रश्न था कि जब भर्ती प्रक्रिया में पहले कट ऑफ नहीं दिया गया था तो बाद में कट ऑफ क्यों रखा गया है। इसके बारे में सरकार को अपना पक्ष देना है, तीन दिन के अंदर काउंटर दाखिल करना है, शपथ पत्र देना है। विद्यार्थियों के जो तर्क थे, वो जो आपत्तियां थीं वो ये थीं। इसमें लिखा हुआ कि पहले कट ऑफ चालीस पैंतालीस और इसके बाद कट ऑफ साठ पैंसठ क्यों की गई। यहाँ पर लिखा हुआ है इनका पहला तर्क कि परीक्षा से पहले कट ऑफ तय नहीं थी, लिहाजा परीक्षा होने के बाद कट ऑफ तय नहीं की जा सकती। और इसके बाद में जो अगला तर्क है कि पिछली परीक्षा में जनरल और आरक्षित वर्गों के लिए पैंतालीस और एससी यानी अनुसूचित जाति जो कैटेगरी वाले हैं उनको चालीस प्रतिशत रखी गई थी। इस बार इसे बहुत ज़्यादा रखा गया है। इस बार अनारक्षित के लिए कट ऑफ पैंसठ व आरक्षित के लिए साठ फीसदी रखी गई है। फिर विद्यार्थियों ने नीचे एक और तर्क दिया है, यूपी बेसिक शिक्षा सेवा नियमावली 2017 के अनुसार अभ्यर्थी को केवल परीक्षा पास करनी होती है, इसमें कट ऑफ या क्वालिफाइंग मार्क्स का नियम नहीं है। परीक्षा होने के बाद नए नियम बनाए गए हैं जो अवैधानिक हैं। सरकार का 7 जनवरी को शासनादेश किन्हीं अन्य उद्देश्यों के प्रभाव में बनाया गया लगता है, जिससे बीएड डिग्री धारकों को फायदा मिले और शिक्षा मित्र बाहर हो जाएं। शिक्षा मित्रों को सुप्रीम कोर्ट ने टीईटी पास करने के बाद सिर्फ दो बार लगातार होने वाली भर्ती में शामिल होने का मौका दिया है। यह दूसरा व अंतिम मौका है, उनका अवसर बना रहना चाहिए। तो दोस्तों ये मुख्य तर्क थे विद्यार्थियों को जो इन्होंने कोर्ट में दिए।
फिलहाल अभी कुछ भी कह पाना मुश्किल है, देखते हैं कि आगे क्या होता है। हाँ, लेकिन ये ज़रूर है कि अब जो है रिजल्ट नहीं आएगा और उत्तर कुंजी भी नहीं आएगी। अब जिस दिन रिजल्ट आएगा उसी दिन उत्तर कुंजी आएगी, इसके बारे में भी समाचार पत्रों में दिया हुआ है। लिखा है, शिक्षक भर्ती की संशोधित उत्तर कुंजी 19 जनवरी को लिखित भर्ती परीक्षा परिणाम 22 जनवरी को जारी होना था, लेकिन हाईकोर्ट के स्थगनादेश से दोनों ही रोक दिए गए हैं। अब जिस दिन कोर्ट निर्णय देगा उसी दिन लिखित परीक्षा की पहले उत्तर कुंजी जारी होगी और चंद घंटे बाद परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। इसकी तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। एक और सूचना है अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की। इसमें लिखा हुआ है कि एक को कोर्ट और दूसरे रिजल्ट को अफसरों ने रोका। तो कोर्ट ने जिसको रोका है वो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की बात हो रही है और जिसको अफसरों ने रोका वो पुनर्मूल्यांकन वाला परिणाम अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती का है, जो अभी तक नहीं आया। अफसर लगातार कह रहे थे कि हम एक या दो दिनों में परिणाम घोषित कर देंगे, लेकिन इन्होंने अभी तक परिणाम घोषित नहीं किया है। इसके बाद में जो अगली सूचना है वो है पीसीएसजे के प्रवेश पत्र जारी, तीस इकतीस जनवरी और एक फरवरी को होनी है पीसीएसजे मेंस की परीक्षा। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सोमवार को पीसीएसजे मुख्य परीक्षा के लिए अभ्यर्थियों को प्रवेश पत्र जारी कर दिए। तीस, इकतीस और एक फरवरी को इसका एग्जाम होना है और जिन विद्यार्थी, जो विद्यार्थी इसके एग्जाम देने जा रहे हैं वो लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड करके अपना सेंटर इत्यादि देख सकते हैं। इसके बाद में जो अगली सूचना है वो है बीएड प्रवेश परीक्षा की। लिखा हुआ कि एक सप्ताह में जारी होगा शेड्यूल और यहाँ लिखा है कि 10 फरवरी से भरे जाएंगे फॉर्म और मार्च के अंत या अप्रैल के शुरू में होगी परीक्षा। तो ये डेट आप लोग याद रखिए और इसकी तैयारी करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि उत्तर प्रदेश में लगभग केवल दस हज़ार सीटें हैं सरकारी, जिनमें जो है शुल्क कम लगता है। इसमें लिखा है कि बीएड प्रवेश परीक्षा फॉर्म 10 फरवरी से भरे जाएंगे। एमपीजेपी रोहिलखंड विश्वविद्यालय के कुलपति ने स्टेट कोऑर्डिनेटर और कुछ शिक्षकों के साथ बैठक की और तैयारियों का जायजा लिया। एक सप्ताह के भीतर शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। इतना ही नहीं, पिछले वर्षों की तुलना में इस बार प्रवेश परीक्षा भी जल्दी कराई जाएगी। प्रवेश परीक्षा कराने के लिए एक समन्वय समिति और एक सलाहकारी समिति भी बनेगी। तो ठीक है दोस्तों, ये आपके लिए सूचना है। और इसके बाद में एक भर्ती है जो मैं अपने लगभग हर वीडियो में आप लोगों को बताता हूँ। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तर प्रदेश में ग्यारह सौ बहत्तर पदों के लिए भर्ती आई हुई है। इसमें जो पद हैं वह technical consultant, medical consultant, programme coordinator इत्यादि। ग्यारह सौ बहत्तर पद है। शैक्षणिक योग्यता सभी पदों के लिए अलग-अलग है। इसके लिए आप लोग वेबसाइट पर जा कर के देख सकते हैं, लेकिन लास्ट डेट याद रखिए 11 फरवरी 2019 है। वेबसाइट का नाम है W W W dot U P N R H M dot G O V dot in. इस पर जाकर के आप लोग पूरा विस्तृत नोटिफिकेशन देखिए और उसके बाद में अपनी योग्यता के अनुसार आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद में जैसा कि आपको मालूम है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट द्वारा आयोजित जो परीक्षा हुई थी ग्रुप सी, ग्रुप डी इत्यादि की। तो उसमें ग्रुप सी का जो पेपर है उसके आउट होने की खबरें थीं और उसमें एक व्यक्ति गिरफ्तार हुआ है, उसके बारे में भी सूचना है। इसमें लिखा है कि कोर्ट स्टाफ केंद्रीकृत भर्ती पर की परीक्षा रविवार को मेरठ से गिरफ्तार आरोपी अभ्यर्थी विभोर ने खुलासा किया है कि उसे बागपत के वाजिदपुर निवासी एक कस्टम अफसर ने उसे व्हाट्सएप से आंसर शीट भेजी थी। आंसर शीट परीक्षा शुरू होने से आधे घंटे पहले भेजा गया था। कस्टम अफसर ही सॉल्वर गैंग चला रहा था। तो दोस्तों, ये जो ऐसी चर्चा है, ऐसी सूचनाएं समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी मिली है कि जो इसका पेपर है वो लगभग एक या दो घंटे पहले ही सब जगह वायरल हो गया था। अगली जो सूचना है वो है आईआईटी प्रवेश परीक्षा की। 25 से ज़्यादा उम्र वाले दे सकेंगे आईआईटी की परीक्षा। यहाँ पर लिखा हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने 25 वर्ष से अधिक उम्र वाले छात्रों को आईआईटी जेईई मेंस और एडवांस परीक्षा 2019 में बैठने की इजाज़त दे दी है। मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई की अध्यक्षता वाली दो सदस्यीय पीठ ने ए बाला सुब्रमण्यम और अन्य छात्रों की याचिका पर विचार करने का निर्णय दिया है। और अंत में एक खबर और करेंट अफेयर्स की, जो भी कि मैं अपने हर वीडियो में, मॉर्निंग की वीडियो में आप लोगों को देता हूँ, जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि बिहार की बेटी अमेरिका में सीनेटर, लगाया जय हिंद का नारा, गीता के साथ ली शपथ। ये भी आने वाली परीक्षाओं में पूछा जा सकता है। बिहार के मुंगेर जिले में जन्मी मोना दास अमेरिका के वाशिंगटन राज्य के सैंतालीसवें जिले की सीनेटर चुनी गई हैं। इन्हें ये सफलता पहले ही प्रयास में मिली है। तो नाम आप लोग याद रखिए, मोना दास, ये परीक्षा में पूछा जा सकता है। और किस पार्टी की हैं तो ये भी आप लोग याद, नीचे लिखा हुआ है, इसको याद कर लीजिए। नीचे लिखा है डेमोक्रेटिक पार्टी की सदस्य मोना दास ने अमेरिकी सीनेट में धर्म ग्रंथ गीता को हाथ में लेकर के शपथ, पद की शपथ ली। मोना दास ने हिंदू पर्व मकर संक्रांति के मौके पर शपथ ली थी और दास ने सिनसिनाटी यूनिवर्सिटी से मनोविज्ञान में स्नातक किया था। और ये भी याद रखिए इन्होंने हराया किसको है, तो मोना दास ने जो दो बार के यहाँ पर लिखा हुआ है कि रिपब्लिकन सीनेटर जो फैन को हराया है, नाम है जो फैन। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट और इसी तरीके की अपडेट को ये प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया तो सब्सक्राइब भी कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।